नमस्ते दर्शकों, स्वागत है आपका हमारे चैनल में। आज हम बनाएंगे आंवले के छुंदे। इसको आप मुरब्बा भी बोल सकते हैं। इसको आप दिन में कभी भी खा सकते हैं, ये बहुत ही टेस्टी लगता है। इसके लिए हम कुछ आंवला ले लेंगे। ये ना तो ज़्यादा छोटे होने चाहिए ना ही बड़े। आंवला के आप जो जानते होंगे बहुत सारे फ़ायदे हैं, जैसे ये आपका डाइजेस्टिव सिस्टम को बिल्कुल सही रखता है, आपके स्किन के लिए, आपके बालों के लिए, सबके लिए बहुत ही सही है ये। सबसे पहले हम आंवले को धो लेंगे, उसके बाद हम इसको स्टीम करेंगे। स्टीम करने के लिए हम विनेगर का इस्तेमाल करेंगे, आप चाहे तो नींबू भी यूज़ कर सकते हैं। पानी हमारा बॉईल हो गया है, अब हम इसमें विनेगर डालेंगे, करीब एक ढक्कन डालेंगे। अब हम इसके ऊपर आंवले को रख देंगे। हमें इसे स्टीम करना है। ऐसे जाली के बर्तन में आप इसे रख दीजिए और उसके बाद इसे ढक्कन से ढक दीजिए। याद रखें हमें इन्हें बॉईल नहीं करना है। लगभग 10 मिनट जब ये स्टीम हो जाए तब आप इसे देख सकते हैं। अगर ये हल्का भी प्रेस हो रहा है इसका मतलब ये अच्छे से स्टीम हो गया है। अब हम इन्हें ठंडे होने के लिए छोड़ देंगे। आंवले लगभग ठंडे हो गए हैं। अब हम इन्हें ग्रेट कर लेंगे और गुठलियों को अलग कर देंगे। मुरब्बे का सेवन आप पूरी सर्दी कर सकते हैं क्योंकि इसके फ़ायदे बहुत ज़्यादा हैं। हमने ग्रेट कर लिया है आंवले को। जिस मात्रा में हम आंवला लिए थे उसी मात्रा में हम गुड़ लेंगे और उसको भी क्रश कर लेंगे। छुंदे को और जायकेदार बनाने के लिए हम कुछ मसाले लेंगे। आधे चम्मच हल्दी, एक चम्मच जीरा, दो चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक चम्मच सोंठ पाउडर, एक चम्मच ब्लैक पेपर, एक चम्मच काला नमक, एक इंच दालचीनी लेंगे और कुछ कश किशमिश। एक मोटे पेंदे वाले बर्तन में घी गरम करेंगे। करीब एक चम्मच घी लेंगे हम इसमें। घी गरम हो जाए तो उसमें जीरा डालेंगे। उसके बाद अजवाइन डालेंगे। जब ये चटक जाए तो उसे पहले अच्छे से मिक्स कर लेंगे। फिर उसके बाद उसमें डालेंगे हम हमने जो ग्रेट किया था आंवला, उसको उसमें डालेंगे। डालने के बाद इसको चला लें। इसको हमने करीब एक मिनट तक पकाना है। इसमें हम वो एक इंच दालचीनी भी डालेंगे। दालचीनी को अंदर दबा दें।
एक मिनट आंवला पकने के बाद हम उसमें गुड़ डालेंगे। गुड़ को अच्छे से मिक्स कर लेंगे आंवले के साथ और फिर उसको ढक देंगे। इसे हमने करीब पाँच मिनट तक पकाना है। तो पाँच मिनट के बाद हमारे गुड़ ने पानी छोड़ दिया है। अब हम इसमें बारी बारी से सारे मसाले डालेंगे। पहले काला नमक, फिर लाल मिर्च, हल्दी, सोंठ पाउडर, काली मिर्च और किशमिश। ये डालने के बाद हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब इसे ढक के पकाएं, करीब पाँच मिनट पकाएंगे। पकने के बाद हम इसमें से दालचीनी को हटा देंगे। अब इसमें हम डालेंगे एक नींबू का रस और उसे मिक्स कर लेंगे। नींबू डालने से आंवले का कसैलापन दूर हो जाएगा और इसका स्वाद टैंगी हो जाएगा। जब पानी लगभग सूख जाए तो समझ जाए कि ये छुंदे तैयार हो गए हैं। ये देखिए इसका कलर कितना लाजवाब आया है और ये बिल्कुल खिला खिला दिख रहा है। ये बिल्कुल तैयार हो गया है। तो तैयार है हमारे चटपटे और मसालेदार छुंदे। ये छुंदे की रेसिपी आप ज़रूर ट्राई करें और कमेंट बॉक्स में हमें बताएंगे कि आपको कैसा लगा। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। धन्यवाद। जय सच्चिदानंद।